तो यहाँ पाँच संख्याएँ दी गई हैं और हमें इन संख्याओं को आरोही क्रम यानी कि असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है और आप देख सकते हैं कि ये पाँचों ऋणात्मक संख्याएँ हैं। तो आइए सबसे पहले उस संख्या का पता लगाते हैं जो इनमें से सबसे बड़ी है। और हो सकता है कि आप इस तरह से सोचें, अगर ये सभी संख्याएँ धनात्मक यानी पॉजिटिव हों तो उत्तर होगा 40, यानी कि 40 सबसे बड़ी संख्या होगी। इसलिए आप ऐसे कह सकते हैं कि ऋणात्मक 40 सबसे बड़ी संख्या है। लेकिन आपको जानना चाहिए कि यहाँ पर नेगेटिव संख्या का अर्थ क्या है। मान लीजिए ये संख्याएँ आपके बैंक खाते में रखे गए पैसे होते तो आप अपने बैंक खाते में ऋणात्मक 40 रुपए रखना पसंद करते या फिर ऋणात्मक सात रुपए। ऋणात्मक 40 का अर्थ है कि आपने बैंक के 40 रुपए देने हैं, यानी आपके पास शून्य से 40 रुपए कम है। ऋणात्मक सात का अर्थ है कि आपने बैंक के केवल सात रुपए देने हैं, इसलिए वास्तव में माइनस चालीस माइनस सात से छोटी संख्या है और ये इन दी गई संख्याओं में सबसे छोटी संख्या है। इस प्रकार ऋणात्मक 40 सबसे छोटी संख्या है और आप निश्चित रूप से इतने कम पैसे अपने खाते में नहीं रखना चाहेंगे। इसका अर्थ है कि ना केवल आपका खाता खाली है, बल्कि आपने बैंक के 40 रुपए भी देने हैं। माइनस चालीस के बाद दूसरी सबसे छोटी संख्या है माइनस तीस और उसके बाद अगली सबसे छोटी संख्या है माइनस पच्चीस और उसके बाद सबसे छोटी संख्या है माइनस दस और अंत में इन सभी संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या है और मैं इसे गुलाबी रंग से लिख देता हूं, माइनस सात। और अगर अभी भी आपको इसका हल समझ नहीं आया तो आप इसे तापमान के रूप में भी समझ सकते हैं। इनमें से सबसे ठंडा तापमान क्या है? चाहे आप सेल्सियस के बारे में सोचें या फिर फ़ारेनहाइट, माइनस चालीस सबसे ठंडा तापमान होगा और माइनस सात सबसे गर्म तापमान होगा, क्योंकि माइनस सात डिग्री तापमान में हवा अधिक गर्म होगी। आप एक और तरीके से इन संख्याओं को संख्या रेखा पर आलेखित करके भी समझ सकते हैं। तो मैं यहाँ संख्या रेखा बना देता हूँ। ये बिंदु शून्य है और ये बिंदु प्लस सेवन यानी कि धनात्मक सात है। हालाँकि दी गई संख्याओं में प्लस शामिल नहीं है। अब हम बाकी संख्याएँ आलेखित कर लेते हैं। तो ये बिंदु माइनस सेवन यानी कि ऋणात्मक सात है और अगर ये बिंदु माइनस सेवन है तो ये बिंदु माइनस दस है। ध्यान दें कि अगर हम शून्य से और अधिक बाईं ओर जा रहे हैं और थोड़ा बाईं ओर ये बिंदु माइनस पच्चीस है, इससे थोड़ा और बाईं ओर ये बिंदु माइनस तीस है और बाईं ओर सबसे दूर ये बिंदु है जो कि माइनस चालीस है। तो इस तरीके से देखकर आप समझ सकते हैं कि सबसे छोटी संख्या सर्वाधिक बाईं ओर स्थित है और सबसे बड़ी संख्या सर्वाधिक दाईं ओर स्थित है।